दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों ने मेरे print merge की वीडियो ज़रूर देखा होगा। अगर नहीं देखा है तो अभी चैनल पर विजिट कीजिए और इसको ज़रूर देखिए कि किस तरीके से print merge काम करता है। बहुत सारे लोगों का सवाल ये है कि अगर कोई हम रिक्वायर्ड नंबर जिसमें alphabet भी शामिल हो और नंबर भी शामिल हो, वो नंबर हम कैसे इंसर्ट करते हैं अपने design में। मल्टीपल नंबर, एक शीट पर एक नंबर, दूसरे शीट पर दूसरा नंबर, इस तरीके से हम कैसे इंसर्ट करते हैं, आइए हम ये देखते हैं। ये एक ticket की design है। अगर इस ticket की design में आपको देना है, जैसे यहाँ पर एड्रेस लिखा हुआ है, यहाँ पर एड्रेस अलग अलग ticket में अलग अलग एड्रेस आपको इंसर्ट करना है और इसमें कुछ और भी इंसर्ट करना है। जैसे मान लीजिए कोई स्टाइल नंबर देना है या कोई और चीज़ देना है, तो उसको हम कैसे इंसर्ट करते हैं, चलिए हम ये देखते हैं कि ये मैंने नोटपैड की फ़ाइल बना रखा है, नोटपैड की फ़ाइल। तो इसमें मैंने दे रखा है स्टाइल, ये स्टाइल हो गया, ये बैच हो गया, ये सिटी हो गई। ये तीन पॉइंट हमने ले रखा है, तीनों को हम इसमें एक ही साथ में इंसर्ट करके दिखाएंगे किस तरीके से इंसर्ट होता है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, अभी तुरंत सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो की सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ये मेरी design है। इस design को हम इसे यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और इसकी जो विड्थ और हाइट है यहाँ से हम कॉपी करेंगे, बाहर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हमने पेस्ट कर दिया, यानी इस design की जो विड्थ है उसके बराबर हमारा पेज बन गया। फिर उसके बाद में यहाँ पर क्लिक करेंगे, इसकी ऊंचाई कॉपी करेंगे और पेज की ऊंचाई में कॉपी कर देंगे, तो ये हमारा साइज बन के तैयार हो गया। पेज का साइज है ये हमारा। अब इस design को ये पी प्रेस करके बिल्कुल सेंटर में लेके आते हैं। फाइल मेन्यू में चल करके print merge का ऑप्शन है, क्रिएट लोड print merge. अब मैं यहाँ देखता हूँ दो ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पर मैं चलता हूँ import text from a file. यहाँ से आगे बढ़े, फाइल में जा करके यहाँ जाएंगे, यहाँ जाने के बाद और यहाँ कर देंगे इसका एक्सटेंशन टी एक्स टी फाइल यानी टेक्स्ट फाइल। तो ये हमारा डाटा लिखा हुआ है, डाटा के नाम से मैंने सेव किया था, इसको मैं कर लेता हूँ ओपन। ओपन करके अब मैं आगे बढ़ाता हूँ। आगे बढ़ा करके यहाँ पर आप देखेंगे फील्ड में स्टाइल, बैच, सिटी तीनों आ गया। ये जो मैंने यहाँ पर लिख रखा है इसको आप ध्यान से देखिए, स्टाइल, बैच, सिटी, ये सेम तीनों आ गया।
इसको हम क्लोज कर देते हैं, हम आगे बढ़ाते हैं। यहाँ जितनी एंट्री थी सारी एंट्री यहाँ पर आपके सामने आ गई। आगे बढ़ा दिया, फिर आगे बढ़ा कर फिनिश कर दिया। अब यहाँ लिखा स्टाइल नंबर, स्टाइल नंबर को आपको इंसर्ट करना है। तो पहले मैं एफ एट प्रेस करके यहाँ पर मैं ले लेता हूँ, कोई टेक्स्ट ले लेता हूँ, कुछ लिख लेता हूँ। यहाँ पर कुछ भी लिख लीजिए इसे, और इसी टेक्स्ट को यहाँ पे रखना है इसे, और इसका जो फॉन्ट देंगे आप मनचाहा फॉन्ट यहाँ पर दे सकते हैं। ये फॉन्ट आपने दे दिया। अब इसका कलर भी चेंज करना चाहें तो आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं, रेड कर दिए आप। इसको इसे डबल क्लिक करके इसको ऐसे सेलेक्ट कर लेंगे, सेलेक्ट ऑल करके, ये टेक्स्ट टूल से सेलेक्ट है। अब यहाँ पर ये स्टाइल है ना, यहाँ स्टाइल लिखा हुआ है, इंसर्ट print merge फील्ड कर देंगे, ये हो गया भाई। और इसको हम ऐसे कर देंगे और इसको हम सेंटर अलाइनमेंट कर देते हैं, सेंटर। और यही कॉपी करता हूँ मैं इसे, कंट्रोल प्रेस करके यहाँ पर लेके यहाँ पर राइट क्लिक कर दिया और इसको अब दूसरे कलर में कर लेता हूँ, मान लीजिए ब्लू में हमें करना है। और इसको हम डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद स्टाइल के बाद हम चलते हैं बैच, बैच करके इंसर्ट, ये बैच हो गया। आपको समझ में आ गया। आप इसका फ़ॉन्ट चेंज कर सकते हैं, इसका अलग फ़ॉन्ट रख सकते हैं, ये आपकी मर्जी है कि आपको कौन सा कैसे फ़ॉन्ट रखना है। इसमें अलग फ़ॉन्ट रखा, इसमें अलग फ़ॉन्ट रखा, इसमें अलग कलर, इसमें अलग कलर। ये एड्रेस है, एड्रेस को हम सेम रखते हैं। सेम का मतलब है यही सेम फ़ॉन्ट रखते हैं और सेम कलर रखते हैं। इसको हम इसे डबल क्लिक करके कंट्रोल ए कर लेते हैं, सिलेक्ट हो गया। अब यहाँ चलेंगे सिटी, सिटी कर दिया, यहाँ पर लिख दिया इंसर्ट print merge फील्ड, ये सिटी हो गया। अब आप चाहें ये इसकी पीटी थोड़ी सी बढ़ा लें, यानी इसका पॉइंट साइज थोड़ा सा बढ़ा लें, एट कर देते हैं। कुछ भी नहीं करना, आपका काम पूरी तरीके से हो चुका है। अगर ये लगे आपको ये बहुत बड़ा है, चौदह पीटी है, थोड़ा सा और कम कर लीजिए इसको। अब ये करना है merge to new document. Click करते ही आप देख सकते हैं ये किस तरीके से ये जितनी भी एंट्री थी सब आपके सामने आ गई। स्टाइल नंबर ये हो गया, बैच नंबर ये हो गया और सिटी का नाम ये लिखा है अहमदाबाद। ये देखिए ये भी चेंज हो गया, ये भी चेंज हो गया, ये चेंज हो गया। देख रहे हैं ना, हर जगह ये चेंज होता चला जा रहा है। एक ही साथ में ये तीन तरीके का नंबर ये चेंज हो रहा है, हर पेज पर अलग अलग नंबर। और ये कितनी एंट्री थी इससे पता चल गया तीस एंट्री थी, यहाँ पर तीस लिखा हुआ है। अब मैं देखता हूँ अगर आपको इसको प्रिंट करना है, आपके पास बड़ा प्रिंटर है यानी डिजिटल प्रिंटर है, आपको प्रिंट करना है तो प्रिंट भी कर सकते हैं इसको बड़े आसानी से। अगर ये चाहें आप कि जैसे मान लीजिए कि ये है, ये पंजाब लिखा है और ये स्टाइल नंबर जो भी लिखा हो, बैच नंबर, अब इसका मान लीजिए हमें तीन सौ प्रिंट करना है, चार सौ प्रिंट करना है, पाँच सौ प्रिंट करना है, जो भी प्रिंट करना हो तो आपको क्या करना है, डायरेक्ट कंट्रोल पी करना है। कंट्रोल पी करने के बाद आप यहाँ चलेंगे प्रिंटर, आप सिलेक्ट करेंगे कौन सा, मान लीजिए device independent post script printer मैंने ले लिया। प्रीफ्रेंस में जाएंगे, यहाँ पर आपको लिखना है बारह अट्ठारह, मान लीजिए बारह अट्ठारह साइज में आपको प्रिंट करना है और यहाँ पर लिख देता हूँ मैं अट्ठारह। अब मैं आगे बढ़ता हूँ प्रिंट प्रीव्यू में और यहाँ सेकेंड नंबर पर चलने के बाद यहाँ पर देता हूँ मैं ये तीन दे दिए, थ्री। अब इधर से दे देता हूँ मैं, ऐसे बढ़ा करके देख रहा हूँ मैं कितना आ जाएगा, ये इधर से आठ आ गया और इधर से आ गया तीन, तो इसमें जो है तकरीबन चौबीस हो गया। एक ही स्टाइल को आपको प्रिंट करना है, मान लीजिए सौ प्रिंट करना है या दो सौ प्रिंट करना है तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पर इसको प्रीव्यू देखने के लिए यहाँ चलेंगे, ये ये स्टाइल नंबर अलग है, ये अलग है, ये अलग है और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ अहमदाबाद लिखा है, दिल्ली, नोएडा, गुड़गांव, कानपुर, लखनऊ, हैदराबाद, जम्मू, पटना, अलग अलग सिटीज़ के नेम इसमें आ रहे हैं। इसका मतलब है कि हमारा काम बिल्कुल सही हो रहा है। एक ही ticket हमें ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए तो हमें ऐसे नहीं करना होगा, बल्कि हमें यहीं फिर जाना है। जाने के बाद यहाँ पे वन लिखा है तो सब में आपको वन लिखना पड़ेगा। अगर आप इसको ध्यान से देखिए, यहाँ देखते हैं ये लिखा है स्टाइल नंबर जो भी है और ये batch number F zero zero one है, तो सब में वही आ रहा है। और यहाँ सिटी का नाम पंजाब लिखा है तो सब में पंजाब आ रहा है। और अब आगे बढ़ेंगे, इसके कई सारे पेज बन गए, यानी तीस पेज बन गए। ये देख रहे हैं ना, तीस पेज बन गए। तो आगे अब देखेंगे दूसरे नंबर पर, उनतीसवें नंबर, ये तीसवां पेज पर था, उनतीसवें नंबर पर देख लिया आपने, ये जो है आपका स्टाइल नंबर चेंज हो गया और बैच नंबर चेंज हो गया, सिटी का नाम मुरादाबाद आ गया। अब आगे बढ़ेंगे तो इसमें गाज़ियाबाद आ गया। अब आगे बढ़ेंगे तो देहरादून आ गया, फिर आगे बढ़ेंगे तो फिर अलीगढ़ आ गया। इस तरीके से जो है अलग अलग शीट पे अलग अलग ticket जो है ये बन के तैयार हो गया। अब जो है जितना भी कमांड देना हो आपको, जैसे आपने कमांड दे दिया कि दस दे दिया तो दस देंगे तो ये कितना प्रिंट हो जाएगा, एक पर कितना आ रहा था, एक पर आ रहा था ट्वेंटी फोर, तो दस का मतलब है कि आ जाएगा आपका दस शीट निकालेंगे तो दो सौ चालीस, एक स्टाइल का दस शीट में दो सौ चालीस ticket print हो जाएगा। तो उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया आ गया होगा। और इसी तरीके से आप मेरे चैनल पर बने रहिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके से आपको टिप्स और ट्रिक्स मैं बताता रहूँगा।